kachhe kele ki sabji सोचकर ही ऐसा लगता है कैसे बनाएंगे, स्वाद कैसा होगा। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको कच्चे kele ki sabji की एक शानदार recipe. पनीर की सब्जी, काजू करी और रेस्टोरेंट की हर सब्जी फेल है इसके आगे।
आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और Freshjee channel को Subscribe ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।
सब्जी के लिए हम यहाँ पर एकदम फ्रेश कच्चे केले लेंगे और कच्चे केलों की सबसे ज़्यादा परेशानी आती है इनको छीलने में, इसलिए हम इनको स्टीम करेंगे ताकि ये थोड़े से पक भी जाएं और छिलने में बहुत आसानी हो। देखिए कढ़ाई में मैंने एक यहाँ पर फोल्डिंग स्टीमर रखा है और उस पर मैं पाँच कच्चे केले रख रही हूँ। केलों को हमने अच्छे से धो लिया है। कढ़ाई का ढक्कन मैं बंद कर दूँगी पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट बाद देखिए केले के छिलकों का कलर एकदम चेंज हो गया है और उनको मैं नाइफ़ से चेक करूँगी तो ये अच्छे से पक भी गए हैं। अब इनको थोड़ा ठंडा कर लेंगे और बिल्कुल जैसे पके केले हम छीलते हैं ना, इस तरह से ये छिल जाएंगे आसानी से। केलों को हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो केले बनाते वक्त टूटने लगेंगे। देखिए सभी केले मैंने यहाँ छील लिए हैं। इनको हम किसी भी शेप में काट सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं केलों के तीन पीस करूँगी और उसे फिर दो पार्ट में डिवाइड करूँगी, क्योंकि हम बड़े पीसेस की सब्ज़ी बना रहे हैं आज, नहीं तो आप केलों के छोटे-छोटे स्लाइसेस भी कर सकते हैं। सभी केले के पीस मैंने काट लिए हैं। अब इनको मैरिनेट करने के लिए एक बाउल में मैंने डाल लिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं वन फोर teaspoon हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। और इसके अंदर अब हम डालेंगे तीन चम्मच करीबन अचार का मसाला। जो हमारे घर में बनी हुई अचार रखी होती है ना, उसमें से ही तेल सहित हम दो तीन चम्मच अचार का मसाला निकाल लेंगे। इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और अब इसके अंदर हम डालेंगे करीबन तीन चम्मच फेंटा हुआ गाढ़ा दही। थोड़ा सा खट्टा दही डालेंगे हम। जब भी कोई चीज़ मैरिनेट की जाए तो उसमें दही ज़रूर डालना चाहिए, दही से इसका स्वाद बहुत बढ़ जाता है। अब इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच नमक और उसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास बनी हुई अचार का मसाला अवेलेबल नहीं हो तो अचार में जो मसाले पड़ते हैं जैसे कि सौंफ, धनिया, जीरा, राई, मेथी दाना, ये सब थोड़ा-थोड़ा आप ले लीजिए और उनको थोड़ा सा आधा कुटा कर लीजिए। और सरसों का तेल थोड़ा गर्म करके ठंडा कर लीजिए दो तीन चम्मच और उसके साथ मिक्स करके वो मसाले और इसमें डाल दीजिए। अब इसको हम कवर करके पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब रखेंगे गैस पर एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल आप सरसों का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डाल रहे हैं हम खड़ा गरम मसाला, दो लौंग, थोड़ी सी दालचीनी और आधी काली बड़ी इलायची, उसके दाने निकाल के डाले हैं मैंने। एक चम्मच जीरा डालूंगी। जीरा जैसे ही तड़कने लगेगा इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज जिनको मैंने बारीक काट लिया है।
एकदम बारीक काटना है प्याज को और इसको लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हम भूनेंगे। देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब डालेंगे हम लहसुन और अदरक का पेस्ट। मैंने यहाँ पर आठ नौ कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा, उनको छोटी किसनी पर कीस कर लिया है। आप बाज़ार का भी लहसुन अदरक का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। इनको भी हम लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। और अब डाल रहे हैं दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। इन सब चीज़ों को हम एक या दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे और अब इसमें डालेंगे हम सूखे मसाले। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और वन फोर टी स्पून ही लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सब मसालों को भी हम कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे। लाल मिर्ची मैंने यहाँ पर कम डाली है क्योंकि merination में भी हमने अच्छे से मसाले डाले हैं, नहीं तो सब्ज़ी बहुत ही तीखी हो जाती है फिर। सब्ज़ी के अच्छे कलर के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा बिल्कुल नहीं होता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें डालेंगे हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट। हम यहाँ पर टमाटर कम यूज़ करेंगे क्योंकि हमने merination में भी दही का यूज़ किया है, नहीं तो सब्ज़ी बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाएगी। यहाँ पर हमने थोड़े कटे हुए पुदीने के पत्ते भी डाले हैं, उससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ कप पानी और स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे, ग्रेवी जितना ही, क्योंकि पहले हम merination में नमक डाल चुके हैं। अब हम इसको कवर करके कम से कम 10 मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे। अब मैरिनेटेड बनाना पीसेस को फ्राई करने के लिए हम रखेंगे एक फ्राई पैन और उसमें डालेंगे हम बनाना पीसेस फ्राई करने के लिए, लेकिन जो इसमें बचा हुआ दही है वो नहीं डालेंगे, वो बाद में हम ग्रेवी में मिक्स करेंगे। अब इनको हम लो फ्लेम पर लगातार मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे ताकि ये नीचे से चिपके ना। इनकी जो फ्लैट वाली सरफेस है उसको नीचे कर लेंगे। दोनों साइड्स को अलट पलट के हम बनाना को बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक इसका दही वाला जो गीलापन है वो पूरी तरह से सूख ना जाए। देखिए केले के पीस बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं। यहाँ में इस बात का बहुत ध्यान रखना है, केले में कच्चापन नहीं रहना चाहिए। इनको दोनों तरफ से एकदम अच्छे से हमको फ्राई करना है। देखिए दस मिनट हो गए हैं और टमाटर भी अच्छे से पक गया है। देखिए ऑयल ऊपर से आने लगा है एकदम। अब हम इसको बहुत अच्छे से खुले में ही मिक्स करते हुए और थोड़ा पकाएंगे जब तक कि ऑयल अच्छे से सब्जी में से रिलीज़ नहीं हो जाए। यही खास अच्छा टर्निंग पॉइंट होता है सब्जी के अच्छे बनने का, कि हमें इसमें कच्चापन बिल्कुल नहीं रखना है लहसुन प्याज वगैरह का। अब इसमें हम मैरिनेटेड किए हुए बनाना पीसेस में से जो दही बची है वो ऐड कर देंगे। दही में काफ़ी मसाले भी हैं इसलिए इस दही को वेस्ट नहीं करेंगे, इसे हम ग्रेवी में ज़रूर डालेंगे और इसे भी लगातार ही चलाएंगे और बिल्कुल कम आंच पर, नहीं तो दही कई बार फट जाती है, इसलिए दही डालने से पहले ही हम आंच को थोड़ा कम कर देंगे। दही अच्छे से मिक्स हो जाए फिर इसके अंदर हम सभी बनाना पीसेस डाल देंगे फ्राई किए हुए और इनको भी हम दो से तीन मिनट खुले में ही अच्छे से पकाएंगे।
जब ये बहुत अच्छे से मिक्स होने लगे और पकने लगे, उसके बाद इसको हम एक या दो मिनट के लिए सिर्फ कवर करके और पका लेंगे। देखिए बनाना पीसेस भी इस ग्रेवी के साथ बहुत अच्छे से भुन गए हैं। अब आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे हम। जो फ्राई पैन था ना जिसमें हमने बनाना पीसेस फ्राई किए थे, बस उसी के अंदर हम पानी डाल के थोड़ा गर्म कर लेंगे ताकि वो मसाले भी वेस्ट ना हो। और उस गर्म पानी को हम इसके अंदर ऐड करेंगे और वापस इस सब्जी को कम से कम 20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर हम पकाएंगे। बनाना को बहुत अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो सब्जी में स्वाद नहीं आएगा अच्छे से। देखिए 20 मिनट हो गए हैं, सब्जी बहुत अच्छे से पक गई है। ऑयल भी ऊपर ऊपर देखिए कितना अच्छा रिलीज़ हो गया है और कलर कितना अच्छा आया है सब्जी का, और स्वाद तो उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छा है।
अब आप kele ki sabji को नान, परांठा या तवा रोटी किसी के साथ भी परोसिए, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। चलिए अब मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट recipe के साथ। धन्यवाद।